Hello friends, welcome to our channel multi rose life.
दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे सिर दर्द को दूर करने के बेहद ही आसान और घरेलू उपाय।
साथियों, हम इस चैनल में आपके लिए Ayurvedic और घरेलू उपाय लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिसर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं, ताकि आप हमेशा स्वस्थ और खुशहाल रहें। यदि आप चाहते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें।
सिर दर्द एक आम रोगों में से एक है। ये रोग किसी भी प्रकृति के व्यक्ति को किसी भी कारण से हो सकता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि बार-बार सिर दर्द होने के पीछे कारण क्या है? क्या सिर दर्द से छुटकारा पाया जा सकता है? जीवन शैली और खान-पान सिर दर्द होने का सबसे बड़ा कारण बन चुके हैं। कम समय में ज़्यादा पाने की इच्छा, ख़राब लाइफस्टाइल और टेक्नोलॉजी का ज़्यादा इस्तेमाल सिर दर्द को जन्म दे रहा है। आमतौर पर लोग सिर दर्द से राहत पाने के लिए सबसे पहले घरेलू नुस्खों को ही अपनाते हैं, जिससे जल्दी और आसानी से आराम मिल जाए। सिर दर्द के घरेलू नुस्खे असरदार भी होते हैं और इनका सेवन अगर सही तरीके से और संतुलित मात्रा में किया जाए तो इनका साइड इफ़ेक्ट भी कम होता है और सिर दर्द से छुटकारा पाने में आसानी होती है। इसलिए लोग Doctor के पास जाने से पहले सिर दर्द से छुटकारा या आराम पाने के लिए घरेलू नुस्खे या Ayurvedic उपचारों का सहारा लेते हैं। सिर कारणवश दर्द होना सिर दर्द कहलाता है। सिर में दर्द जब हल्का हल्का शुरू होता है और धीरे धीरे बढ़कर जब असहनीय अवस्था में पहुंच जाता है तब उस दर्द को सिर दर्द समझना चाहिए। सिर दर्द सिर के किसी भी हिस्से में होने वाला दर्द है। सिर दर्द सिर के एक या दोनों तरफ हो सकता है। यह सिर के एक बिंदु से शुरू होकर पूरे सिर में फैल जाता है या किसी एक निश्चित स्थान पर होने लगता है। ये दर्द सिर में सनसनी पैदा करने वाले तेज दर्द या हल्के दर्द के रूप में दिखाई दे सकता है। सिर दर्द धीरे धीरे या अचानक उत्पन्न हो सकते हैं और एक घंटे से लेकर कई दिनों तक रह सकता है। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए घरेलू नुस्खों को अपना सकते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है वो घरेलू नुस्खे। एक गिलास में गर्म पानी लें और नींबू का रस मिलाकर पिएं। इससे आपको सिर दर्द से राहत मिलेगी। कई बार पेट में गैस बनने से भी सिर दर्द होता है। ये घरेलू उपचार इस तरह से सिर दर्द को आसानी से ठीक कर देता है। नींबू पानी पीने से न सिर्फ गैस की समस्या दूर होती है बल्कि सिर दर्द भी ठीक होता है। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए अदरक के जूस और नींबू के जूस को एक साथ बराबर मात्रा में मिला लें। अब इस मिश्रण को पूरे दिन में एक या दो बार पिएं। ये दवा की तरह काम करता है। इससे सिर दर्द दूर होता है।
सिर दर्द से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा उपचार है कि दालचीनी को पीसकर पाउडर बना लें। अब इसे पानी में मिलाकर पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को सिर पर लगाने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। तुलसी मांसपेशियों को आराम देने का काम करती है। थकी हुई मांसपेशियों के कारण होने वाले सिर दर्द के इलाज करने में तुलसी बेहद लाभदायक होती है। इसके साथ ही इसमें आराम देने और एनालॉजिस के प्रभाव भी मौजूद होते हैं। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक कप पानी में सबसे पहले तीन या चार तुलसी की पत्तियों को कुछ मिनट तक उबालने के लिए रख दें। इसमें कुछ मात्रा में शहद भी मिलाकर चाय की तरह पी सकते हैं। नारियल तेल से 10-15 मिनट मसाज करने से भी आपको सिर दर्द से राहत मिलेगी। अगर आप गर्मी के समय में सिर दर्द से जूझ रहे हैं तो ये नुस्खा प्रभावी तरीके से काम करेगा। सिर को ठंडक पहुंचाता है और दर्द को कम करता है। लहसुन के कुछ टुकड़े लें, इसे निचोड़ के रस निकालें। कम से कम एक चम्मच रस निकालें और पिए। दरअसल लहसुन एक पेन किलर के रूप में काम करता है, जिससे सिर दर्द से राहत पहुंचती है। सिर दर्द से निजात दिलाने में बादाम का तेल भी काफ़ी कारगर होता है। करीब 15 मिनट तक बादाम के तेल से सिर का मसाज करने पर सिर दर्द से राहत मिलती है। अगर आप सिर दर्द से ग्रस्त हैं तो फिर पनीर, चॉकलेट और मटन को अपने आहार से दूर रखें। इसके बदले आप ऐसी चीज़ें खाएं जिसमें विटामिन सी, डी, बी ट्वेल्व के साथ साथ प्रोटीन और कैल्शियम भी हो। अपने आहार में हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे गोभी, फूल गोभी और मेथी को शामिल करें। साथ ही बाहर के जंक फूड से भी परहेज़ करें। सिर दर्द के पीछे सबसे बड़ा कारण होता है कि लोग ठीक तरह से नींद नहीं लेते। इसलिए अगर आप सिर दर्द से निजात पाना चाहते हैं तो अच्छी नींद ज़रूर लें। अगर आप छः घंटे की भी नींद लेंगे तो आपको सिर दर्द की शिकायत नहीं होगी। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताया सिर दर्द को दूर करने के बेहद ही आसान और घरेलू उपाय। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। ऐसी ही जानकारियाँ हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे।
Bye, take care, be happy. धन्यवाद।